नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का क्वालिटी एंड फैक्ट फॉर यूपियस ये नेट के मेरे इस यूडियूट चैनल पर दोस्तों प्रीवियस येर कॉश्चन पेपर लेक्चर सिरीज के अंदर प्रशन पत्र तीन की ये मेरी पहली वीडियो है और इसमें मैं जून 2012 के कॉश्चन पेपर को आपके सामने डिसकस करूँगा और दोस्तों आपको पता ही है कि ये अबजेक्टिव टाइफ प्रशन पत्र तीन जून 2012 से ही रखा गया है तो ये मेरा पहला वीडियो है अगर आपको ये पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें तो दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को निमलिखित में से कौन सा अभिकतन सत्य नहीं है आपको असत्य बताना है कि कौन सा गलत है उत्तर व्यवहारवादी राजनीतिक सिधान्त मूल्य और तथ्य में परसपर संबंद स्थापित करता है बिलकुल सही बात है उत्तर व्यवहारवादी करांती इसलिए आई थी क्योंकि व्यवहारवादी करांती ने क्या किया था मुल्यों को राजनीती से बिलकुल अलग कर दिया था जिसके कारण नतीजे क्या है बिलकुल विपरीता है हमारे जो राजनिती के नतीजे थे वो बिल्कुल उल्टे आने लगे उसकी बज़े से उत्तर वियवहारवादी करांती ने क्या किया जो वैल्यूज थी और फेक्ट थे उनको पर्सपर उन्होंने उनमें संब्द स्थापित किया था ठीक है उत्तर व्यवहारवादी राजनितिक सिधान्त सजाती केंद्रित है दोस्तों ये पहले भी आच चुका है ये एथनोसेंट्रिक नहीं है ठीक है ये एथनीसिटी सेंट्रिक नहीं है ये पूरे वर्ड को एक साथ लेके चलता है तो यहाँ पे B बिलकुल गलत है तो इसका सही अंसर भी B है उसके बाद उत्तर व्यवहारवादी राजनितिक सिधान्त का कारिय और प्रासंगिकता से संबंद होता है बिल्कुल सही बात कारिय और प्रासंगिकता से इसका बिल्कुल संबंद होता है और डेविड इस्टन ने जो इसकी साथ विशेषता है बताई है उत्तर correct answer है दोस्तों अगर आपको लगता है कि मुझे एक एक point को आपके सामने अच्छे से discuss करना है describe करना है तो video को यहीं रोक दो और comment box में लिखो otherwise कुछ लोगों को क्या लगता है कि जल्दी से जल्दी answer बताए ताकि time हमारा waste ना हो तो मैं नहीं चाहता कि आपका time waste हो इसलिए comment में आप बता दे जो भी आपको सही लगता है ठीके दोस्तों आगे वढ़ते हैं सकारात्मक उदारवाद का निमलिखित में से किसमे विश्वाश नहीं है positive liberalism की जो धारना जे इस मिल से शुरू होती है उसके बाद green ने positive liberalism के अंदर अपना योगदान दिया है तो इसमें कल्यानकारी राज्ये की बात बिल्कुल positive liberalist का मतलब ही यह है कि यह कल्यानकारी राज्ये की बात करते हैं यह नैनी राज्ये की भी बात करते हैं यहाँ पर छोटे राज्य बिल्कुल गलत दिया है अगर यहाँ पर नेनो होता तो छोटे राज्य होना था तो CBSE से भी गलती हो जाती है नैतिक माध्यम के रूप में राज्ये नैतिक माध्यम के रूप में राज्ये बिलकुल सही बात ये राज्ये को क्या है नैतिक institution मानते है moral institution T.S. Green को आपने पढ़ा होगा ठीक है लगू minimal राज्य minimal राज्य क्या होता है जिसमें राज्य economy के अंदर बहुत कम हस्तक्षेप कर सकता है अहस्तक्षेप की नीती जहां पर राज्य अपनाता है उसे बोलता है minimal state तो minimal state concept था negative liberalism का ना की positive liberalism का तो यहाँ पर D इसका correct answer है Marx निमलिखित में से किसको नहीं मानते हैं Marxism आपने अच्छे से पढ़ा होगा मानव चेतना सामाजिक अस्तित्तो का निर्धारन करती है अब यहाँ पर देखो मानव चेतना मानव चेतना क्या है idea की बात कर रहा है जो idea है idea सामाजिक अस्तित्तो का निर्माण करती है यह eagle ने बात की थी idea सबसे पहले आया यह eagle बात करता है कि idea से ही सामाजिक अस्तित्तो बनता है लेकिन Marx क्या बोलते है Marx बोलते है जो आपके idea है जो आपकी चेतना है जो आपके विचार है वो भोतिक शक्तियों से निकलते हैं ठीक है भोतिक शक्तियों से निकलते हैं आधार अधी रचना पर आधारियत होता है बिल्कुल उन्होंने स्ट्रक्चर और सूपर स्ट्रक्चर की बात की तो ये सूपर स्ट्रक्चर उनका आधा ठीक है वस्तू सक्रिय और गतिशील होती है बिल्कुल सही बात वस्तू सक्रिय और गतिशील होती है उसमें डायलेक्टिक काम करता है इसका correct answer है B correct answer है ए जो की गलत है माक्स इसे नहीं मानते है रोल्स की नियाय की संकल्पना किसके उपर आधारित है दोस्तों जो रोल्स की नियाय की संकल्पना है वो अंतर पे आधारित है इन्होंने जो बुक लिखी है अजस्टिस अथियोरी अब जस्टिस 1971 में वो कहां से शुरू करते ह उनकी पहली ही जो पंक्ती है उसके अंदर डिफ्रेंसिस की बात की गई है आखिर गरीब और अमीर में इतना अंतर क्यों है आखिर क्यों गरीब ही रह रहा है और अमीर अमीर ही बनता जा रहा है उनके बीच जो प्रॉपर्टी का इतना बड़ा गैप है वो क्यों है तो इस इसी अंतर के सिधान्त को सुलजाने के लिए उन्होंने ये पूरी की पूरी नियाय की संकल्पना दी है जिसके अंदर उन्होंने वित्रण का सिधान्त दिया है समझोता सिधान्त भी दिया है और संप्रक्पधती का सिधान्त भी दिया है लेकिन इनका बेस क्या है आधार क्य जिसका अनुवाद गांधी जी द्वारा गुजराती में किया गया था वो निम लिखित में से किसमे थी दोस्तों ये जो डायलोग्स और प्लेटो है ना वहां से लिया था ये महत्मा गांदी ने सत्यवीर की कथा ठीक है और इन्होंने गुजराती में इसका अनुवाद किया था देखते हैं कॉश्चन नमबर साथ सामयवाद को एशियाटिक फॉर्म में किसने अनुखूलित किया एशियाटिक फॉर्म का मतलब है एशिया में किसने लागू किया और एशिया में उसको चेंज भी किया है एशियाटिक फॉर्म का मतलब ये है एशिया में लागू किया और उसको थोड़ा बहुत चेंज भी कि तो यह थे माउच से तुंग आपको पता है यह चीन के रहने चीन के निवासी थे और चीन के प्रेजिडेंट भी वने है पहले जो सामयवादी इन्होंने करांती वहां पे लाई 1949 में इन्होंने इसको एशियाटिक फॉर्म में कन्वर्ड किया एशियाटिक फॉर्म क्या है य कि Marxism-Leninism जो यूरोप में था उसके अंदर इन्होंने अपनी थियोरी दी जिसे सैनिक्षाशन बोल जाता है इन्होंने क्या बोला कि शक्ती क्या है बंदू की गोली से निकलती है तो इन्होंने क्या है Marxism और लैनिनिसम में शक्ती की महत्ता को सुईकारा और शक्ती को ही इ कौनसा अभी कथन सत्य है वो आपको बताना है प्लेटो का न्याय विधिक संकल्पना है बिल्कुल गलत वात न्याय की विधिक संकल्पना तो अभी आई है modern time में तो ये तो आपके classical thinker है तो ये तो बिल्कुल विधिक संकल्पना तो ही नी न्याय के लिए ग्रीक शब्द डि प्राचिन काल में सिफेल्स बोलते हैं रिंड चुकाना ही नियाए है ठीक है प्लेटो का नियाए संप्रभू की शक्तियों द्वारा प्रवर्तित और उसके नाम के लिए बनाएगे कानूनों और सहस्थानों के नुरूपे बिल्कुल गलत है तो इसका करेक्ट आंसर सिर्फ B है ठीक है डिकाइन उससे निकला है जस्टिस स्टेट अफ नेचर पर लोग का विचार है पूर्वर राजनितिक निमलिखित में से कौन सा अभीकतन सकते है वो आपको बताना है दः प्रिंस में गणतंतर में राजनितिक अस्थिर्ता बनाए रखने के लिए अब दोस्तों राजनितिक अस्थेर्टा बनाने के लिए कोई लिखता है किताब बहुत इर्रैशनल सा लग रहा है न कोई यह तो पहले इतने इर्रैशनल टाइप के कोश्चन आते थे इसको easily solve कर सकते थे आप the discourse में जागिरो में राजनीतिक अस्थिरता देखो, यहां भी अस्थिरता, अगर यहां पे स्थिरता दिया होता तो यह कुछ हद तक हमें सही भी लगता, लेकिन यह बिल्कुल गलत है the prince राजाओं की गुणताओं से संबंदित है बिल्कुल सही बात, the prince के अंदर मैं क्या वो लिने प्रिंस में क्या गुण होने चाहिए या राजा में क्या गुण होने चाहिए उसको ये बता रहा है ठीक है और the discourses में नागरीकों की मांगो पर अपिक्षाकृत अधिक बल दिया गया तो बिल्कुल सही बात C इसका correct answer है C इसका correct answer है Question number 11 यहां किस ने कहा कि मानव स्वभाव सामाजिक संबंधों की समविष्टी है दोस्तों ये M.N.Roy ने कहा M.N.Roy ने क्या बोला जो मानव का स्वभाव बनता है मानव का स्वभाव कैसा होता है मानव रूडिवादी बनते है मानव आपके क्या बनते है जो राजपूत होगा उसके अपने जो इसकी एथनीची है उससे प्रावड होगा लेकिन जो दलीट होगा उससे कभी भी ट्राउड नहीं होगा तो मैं में रो यहां पर बिल्कुल सही बात कर रहे हैं अरविन्दो मुख्यता किसके लिए विख्यात है दोस्तों इन्होंने Life Divine एक पुस्तक लिखी है जिसके अंदर इन्होंने अच्छे से क्लियर किया है कि हमारी Life क्या है, Life कैसी होनी चाहिए, Life को अच्छा कैसे बनाया जाए और अभी तक जो Science में और Spirituality में क्या क्या Development हुई है उसब कुछ इसमें इन्होंने बताया है Question number 13 Plato का न्याय सही कारे करने की प्रवरती का प्रतिपादन करता है बिल्कुल सही बात Plato क्या बोलता था न्याय वही है अपने साथ अपने साथ न्याय तभी है अगर आप अपने मन पसंद का काम करते हैं जो की आपके जो रूह है उसके साथ मेंज कर रहा है ठीक है अन्याय जहनने से अच्छा है अन्याय करना बिल्कुल गलत बात अन्याय करना तो बिल्कुल ही गलत बात है तो यहाँ पे बिल्कुल नेगिटिव स्टेटमेंट है मतलब आ रहे हैं यहाँ पे बिल्कुल गलत है तो इसका correct answer है C A सही R गलत है question number 14 सुची एक को सुची दो से आपको मिलाना है और इसमें लेखक दिया है और उनकी पुस्तके दिया है बहुत ही जनरल सी पुस्तक है और इसी से इनके ideas निकले है man man ideas Frederick Hayek ने बात की है the road to serfdom और इन्होंने क्या बोला है जो कल्यानकारी राज्ये होता है और दास्ता की और ले जाता है ठीक है यह कैसे ले जाता है आपने प्लीज एक बार इसको google पे search कर ले ना क्योंकि मेरे पास उतना time नहीं है इसमें बहुत ही अच्छी बात इन्होंने ब जाती हो जाएगी ना वहाँ पे निरंग कुष्टा हो जाएगी जहां पे निरंग कुष्टा हो जाएगी वहाँ पे दास्ता की और तो आपने एक बार इसको search कर लेना जॉन रोल्स जॉन रोल्स ने दिया है a theory of justice 1971 अमर्ते सेन ने दिया है नियायका विचार 1999 के अंदर इन लिखी है यह तो Aristotle ने लिखी है तो यहाँ पे यह क्या है इसका तो हमें मिलाना तो पड़ेगा Plato का the politics दिया है क्योंकि यह मैच तो होगा लेकिन यहाँ पे the Republic होती तो बिल्कुल सही होना था लेकिन हम फिर भी मैच कर रहे है तो अब देखिए 14 का यहाँ पे correct answer बन रहा है 15 अरस्तु के कार्या कार्योत पादन सिधान्त में निमलिखित का सही अनुक्रम क्या है कार्योत पादन का संबन मतलब कार्य कैसे होता है उत्पादन कैसे होता है अगर कोई चीज हम बना रहे हैं कोई चीज समाज में आ रही तो क्यों आ रही है किस तरीके से आ रही है उसका आपने सही करम यहाँ पे बताना है तो दोस्तों सबसे पहले क्या होता है बहुती कारण materialistic cause होता है सबसे पहले अगर आपके पास कोई matter है तब ही आप उसके उपर फरदर काम करोगे उसके बाद निमित कारण ठीक है निमित कारण अगर matter है तो matter को हम क्यों बनाना चाते है उसके पीछे हमारा निमित कारण क्या है और उसके बाद होता है हमारा अपचारिक कारण और सबसे लास्ट में अंति म्याँ जैसे आप नाम से ही समझ पा रहे हो तो इसका correct answer है D question number 16 यहाँ किसका कथन है कि structural functional visualization परिवर्तन में दुर्बल था structural function जो आमन ने दिया है वो परिवर्तन में क्या है दुर्बल था कि उसमें जल्दी से जल्दी परिवर्तन नहीं किया जा सकता था सामाजिक प्रक्रिया विशलेशन सामाजिक प्रक्रिया विशलेशन राजनिती में और सिधान्त में तुलनात्मक इतिहास दृष्टी कौन दुर्बल था दोस्तो ये S.P. Huntington ने दिया है निमलिखित मैं से किसने माक्सवाद के वेकलफिक दृष्टी कौन के रूप में कारियात्मक वाद फंक्शनलिजम की व्याख्या की है दोस्तो W.G. Roonsiman ने की है और इस टाइप की कॉश्चन आपको क्या करने पड़ेंगे बार-बार पढ़ने पड़ेंगे और आप इसको भूलोगे नहीं मैंने सिर्फ दो बार ये पढ़ा है और मुझे लाइफ टाइम के लिए याद हो गया है दोस्तो W.G. Roonsiman निमलिखित में से किसने मानविय व्यवहार को अनिवार्य इंजिनियरी आमुखी करण की का प्रियास किया अनिवार्य इंजिनियरी आमुखी करण है इंजिनियरिंग ओरियेंटेशन किसने दी मानविय व्यवहार को ठीक है तो ये दी है Communication Theory ने Communication Theory ने कैसे बनाए Engineering कि इन्होंने क्या है एक System Approach इन्होंने लागू किये इसमें ठीक है कि सबसे पहले क्या होना चाहिए हमारे पास Encoder होना चाहिए जो Encode करेगा Message को उसके बाद हमारे पास Message होना चाहिए फिर Channel होना चाहिए फिर हमारे पास क्या होएगा Decoder जिसको Receiver बोलते है फिर Feedback आएगी तो यह क्या है Engineer Orientation इन्होंने इसकी दी है आमंड की राजनीतिक विवस्था की विशेशताएं अधिकतर निमल निखित में से किसके राजनीतिक विवस्था से मिलती जूलती है दोस्तों जो आमंड ने यह Structural Functional Approach दिये यह United States of America से मिलती है और क्योंकि यह FW Rigs ने Ecological Approach दिये है विकाशिल देशों के लिए तो यह है United States Question number 20 निमल निखित में से कौन राजनीतिक संगठनों के संस्थानी करण, institutionalism और प्रक्रियाओं के साथ राजनीतिक विकास का संबंद मानते हैं मतलब अगर संस्थाएं बन रही है राजनीतिक संस्थाएं क्या है बन रही है और संस्थानी करण हो रहा है मतलब टिकरी है काफी टाइम तक अगर वो चल रही है तो उसमें क्या होएगा पॉलिटिकल डेवलप्मेंट होएगा अगर वो नहीं ठिकरी है तो political decay होगा तो political development और political decay से जुड़े है S.P. Huntington ते उसका सही answer है A. देखते हैं अगला question, question number 21 निमलिखित में से कौन से दृष्टी कौन सिधान्त से सरोपृथम लोकतंतर और समाजवाद की समिक्षा आरम की गई दोस्तो लोकतंतर और समाजवाद की समिक्षा आरम की गई थी elite theory के साथ elite theory का मतलब यहाँ पे है विशिष्ट वर्क सिधान यहाँ देखो elite theory दिया है तो आपको confused हिंदी में बहुत जादा करेंगे यह ठीक है तो यह है elite theory निमलिखित में से किसने गैर प्रतियोगी पार्टी प्रणाली को एक दली सत्तावादी एक दल बहुलवादी और एक दल सत्ताधारी में विभाजित किया तो दोस्तो यह ला पालंबरा और मायरन वीनर ने किया है निमलिखित में से किस परकार की सरकार में सरकारे विधान मंडल के अनिवार्य भाग के रूप में दूतिय सदन में होती है सरकारे विधान मंडल के अनिवार्य भाग के रूप में दूतिय सदन में होती है दूसरे सदन में होती है एक संटर को रिप्रेजेंट करेगी और दूसरी राज्यों को रिप्रेजेंट करेगी तो संगियश आशन प्रणाली में दुईतिय सदन में सरकार का अनिभारे भाग होना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो इसका सही आंसर है D निमलिखित में से किस पुस्तक में भारत की राजनीती पर अध्याए है भारत की राजनीती के उपर अध्याए है comparative politics today कोशन नमबर 25 इसमें सरकार का प्रकार दिया है और देश का नाम दिया है कि किस देश की सरकार इस टाइब की है वो आपको बताना है संसदिय शाषन पर नाली है संगिय भी है और रिपब्लिकन भी है तो रिपब्लिकन संगिय ये सारे मैच कर रहे है भारत के साथ भारत में संसद्य शाषन प्रणाली है, संगिय मतलब केंदरों राज्यों में शक्तियों का वित्रण है और Republican मतलब वहां का राष्टपती चुन कर आता है, तो भारत के बारे में हैं अध्यक्षात्मक शाषन प्रणाली, संगिय और Republican, ये है United State of America में अध्यक्षात्मक शाषन प्रणाली, संगिय भी है और Republican भी है क्योंकि राष्टपती चुन कर आता है, संसद्य एकात्मक देखो संसद्य एकात्मक शाषन प्रणाली आपको पता है और राजतंतर कहां पे है, ये है United Kingdom या Britain के अंदर, उसके बाद संसद्य कम अध्यक्षात्मक एकात्मक रिपब्लिक ये है France के अंदर, तो यहाँ पे 25 का जो correct answer है, वो है D, D correct answer है, दोस्तों आप देख रहे है, quality and fact for UPSian net, अगर आपको ये मेरा lecture पसंद आ रहा है, प्लीज इसे like कीजिए और दोस्तों के साथ share कीजिए, और अगर आपको लगता है कि मैं बहुत जादा इसके उपर time ले रहा ह आपको सुधार सकूँ, तो देखते हैं question number 26, निमलिखित में से किस देश में राज्य नियायल्यो को सभी स्तर के नियायल्यो को नियायत पुनर निरिक्षन का अधिकार प्राप्त है, सभी स्तर के, बनी यह निमन स्तर का हो, जिला लेवल का हो, वो चाहे राज्ये का हो, या संबंद से अलग है, संग्ये विधान मंडल में उच सदन में राज्यों का प्रतिनीधित्यों का होना बिल्कुल सही बात, भारत में संग्ये विधान मंडल में जो उच सदन होता है ना राज्ये सबा, उसमें जनसंख्या के आधार पे प्रतिनीधियों को लिया जाता है, ल इटेश का भी लिखे संभीधान है तो ये बिलकुल सही यहां पर बात कर रहा है अवशिष्ट शक्ती प्रदान किया जाना अवशिष्ट शक्तियां क्या है भारत में होती है सेंटर के पास और USA और Switzerland में होती है राज्यों के पास ठीक है दुई पक्षिय नागरिक्ता दुई निमलकित में से कौन संसद्य सरकार की सबसे महतोपूर्ण विशेशता है यह है कार्य पालिका का विधान मंडल के प्रती सामूहिक उत्तरदाईतोर होता है तो यह सबसे महत्तोपून इसी से हम differentiation करते हैं अध्यक्षात्मक और संसदिय शाषन प्रणाली में ठीक है question number 29 केसी वीरे द्वारा निमलिखित में से कौन सी संग्य पद्धतियों को अन्य संग्य पद्धितों की जाज के लिए मॉडल पद्धिती माना गया है केसी वीरे केसी वीरे ने के मॉडल माना था Swiss संग्य पद्धिती को Swiss संग्य पद्धिती उनका मॉडल था और उसी के आधार पे उन्होंने क्या किया संग्य पद्धिती को दूसरी संग्य पद्धितियों का विशलेशन किया है ठीक है Question number 30 29 Sorry American संग्य पद्धिति So sorry यहाँ पे थोड़ी confusion होगी थी यह है American संग्य पद्धिति क्योंकि केसी वीरे क्या है American एक ठिंकर है और इन्होंने सबसे पहले अमेरिका की संग्य पद्धिति की का विशलेशन किया था Question number 30 संकट की स्थिति के लिए अध्यक्षात्मक पद्धिति उप्युक्त होती है बिल्कुल सही क्योंकि सारी की सारी शक्तिया किसके पास होती है राष्ट्रपति के पास और जो आपका संसदिय शाषन प्रणाली होती है उसमें शक्तिया तो भले ही राष्ट्रपति के पास होती है सैनिक शक्तिया, Emergency Powers लेकिन उसको क्या है विधान मंडल की अनुमती लेनी पड़ती है लेकिन अध्यक्षात्मक प्रणाली में नहीं है इसलिए ये बिल्कुल सही बात कर रहा है कि संकट की स्थिती में ये बहुत उप्युकत है राष्ट्रपति की पदावदी निश्चित होती है दोस्तों बिल्कुल सही अध्यक्षात्मक शाषन प्रणाली में राष्टपती की पदाओं दी निश्चित होती है चार साल लेकिन क्या यही कारण है कि यह संकड की स्थिती में बिल्कुल सही है बिल्कुल गलत संकड की स्थिती में इसलिए यह उप्युकत है जो मैं आपको बता चुका हूँ क्योंकि सारी के सारी शक्तिया राश्टपती के पास होती है तो ए और आर दोनों से ही है और आर एका सही स्पष्टी करण नहीं है question number 31 संभिधान सभा किसके अंतरगा स्थापित की गई तो दोस्तों cabinet mission plan जो कि 1946 में आया था बहुत ही simple question है direct question है यहां किसने कहा कि भारत का संभिधान आशा और प्रेणा की अपेक्षा भाय और संतरास में बना मतलब डर में ये ज़्यादा बनाए ये बात की थी पॉल आर ब्रासने और ये सारे के सारे क्या है इंडियन constitution के ग्याता है तो इनको आपने एक बार पढ़ लेना है निमलिखित में से संभिधान का कौन सा अनुचेद विधान मंडल को असंभिधानिक और अमान्य गोशित होने से रोकता है जो आपका विधान मंडल है ना उसको असंब्यधानिक और अमान्य गोशित होने से रोकता है वो है अनुचेद 31B दूसरे देखो दोस्तों ये समानता का अधिकार से रिलेटिड है और ये कर्तब्यों से मौलिक कर्तब्य 39 एधारमिक स्वतंतर तो यहां पर करेक्ट आंसर है 31B संब्यधान भारती संब्यधान में निमलिखित में से कौन से संशोधन में शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया दोस्तों बहुत से लोग इसमें कनफ्यूज हो जाते हैं यहां पर भारती संब्यधान में कौन सा संशोधन ये दोस्तों संशोधन क्या है बिल है संशोधन बिल 93 है और amendment बिल जो ये कानून कब बना था 86th amendment में लाया 93 गया था और पास 86 में हुआ था तो इसका correct answer है C Q35 Q35 Q37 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 Q39 Q37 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 डेबलेटमेंट लिखी है प्रणव वर्धन ने ये डारेक्ट रटा मारने वाली वाते हैं स्वतंत्र और निश्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करने के लिए और पंचायतो के निर्वाचन का संचालन करने के लिए निमलिखित में से किसमें शक्ती निहित की जाने चाहिए पंचायतो के निर्वाचन आपको पता ही इसका संचालन कोन करता है राज्ये निर्वाचन आयोग बले ही घुमा फिरा के पुछा है लेकिन बहुत सिंपल है तो 42 का करेक्ट आंसर है C Question No.43 भारत के राष्टपती राज्ये के संब्यधानिक प्रमुख होते है संब्यधानिक प्रमुख है नाम मातर मुख्या भी बोला जाता है प्रधान मंतर की अध्यक्षता में मंतरी परिशत के पास सभी शक्तिया नहीं होती है क्योंकि ये संब्यधानिक या नाम मातर मुख्या है नाम मातर मुख्या क्यों है? क्योंकि प्रधान मंत्रे की अध्यक्षता वाली मंत्री परिशत के पास सारी शक्तिया होती है तो इसका मतलब है ए और आद दोनों से ही है और आर एका सही स्पष्टी करण है Question No. 44 Muslim League का उद्गम हुआ है 1906 के अंदर लखनव समझोता आप लोगों को पता है जब मुस्लिम लीग और कॉंग्रेस के अंदर समझोता हुआ था तो यह 1916 में हुआ है मौतिलाल नहरू रिपोर्ट 1926 बहुत सिंपल है और मुहम्मद जिन्हा ने क्या दुई राष्टी सिधान दिया था 1940 के अंदर तो 44 का यहाँ पर करेक्ट आंसर है बी, दो, तीन, चार, एक Q45 भारत के निमलिखित राष्ट पतियों का सही अनुकरम क्या है तो यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा सिंपल दिये है और इसकी आपने एक ट्रिक भी बना लेनी है मैंने भी बनाई है, मैं आपको जल्दी से जल्दी उसको भी बता दूँगा तो आपको पता है, पहले हमारे राष्ट पती थे डॉक्टर राजंदर परसाद उसके बाद बने है राजंदर परसाद के बाद बने है हमारे डॉक्टर जाकिर हुसेन जाकिर हुसेन के बाद आर्फ वेंकटर रमन और सबसे 1992 के अंदर बने है डॉक्टर शंकर देयाल शर्मा तो 45 का यहाँ पर करेक्ट आंसर है बी दो एक चार तीन देखते अगला कोश्चन कोश्चन नमबर 46 निमलिखित कतनों पर ध्यान दीजिए संगठनात्मक सिधानतों के क्षेत्र में संगठनात्मक जो सिधानते उसके क्षेत्र में क्या आता है वो आपने बताना है संगठनात्मक सिधान्तों को बनाते हुए गुलिक फ्योल के 14 सिधान्तों से बिल्कुल प्रभावी था उर्विक प्रशाशन के मनतव्यों से कमेटियों के प्रयोग के संबंद में चेतावनी देता है ये देखना पड़ेगा गुलिक कारे विवाजन के आधार को कोई महतो नहीं देता है उन्होंने अलग से कारे विवाजन की थियोरी भी दिये उसके बाद है फ्योल का आदेशु की एकता के सिधान्त में विश्वाश है बिल्कुल इन्होंने कमांड की एकता की बात की है तो यहाँ पे दो भी ठीक है एक दो और चार ठीक है एक दो चार तो इसका मतलब है डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है question number 47 सूची एक को आपने सूची दो के साथ मिलाना है और यह administrative thinker है और इसके उपर मैं अलग से भी वीडियो बना चुका हूँ आप लोगोंने आई थिंक देख भी लियोगी तो इसमें सबसे पहले है फ्रेडरिक हर्जबर्ग हर्जबर्ग ने दी है motivator hygiene approach जिसमें X और Y थियोरी के हिसाब से इन्होंने बताने की कोशिश किया है अब रहा है मासलो ने need hierarchy दी है the need hierarchy फ्रेड डबली रिक्स इन्होंने दिया है concept of the existence of collects और MP Follet ने दिया है concept of partnership concept of partnership तो 47 का correct answer है A question number 48 चेस्टर आई बर्नाड के अनुसार वैद अधिकार का आदेश के बारे में निमलिखित में से कौन सा सही नहीं है ठीक है John of Indifference भी इन्होंने दिया है चेस्टर बर्नाड ने तो देखते हैं इस को यहां संगठन के मंतव्य के अनुकूल होना चीए बिलकुल सही वैद अधिकार का आदेश वो होता है मतलब वैद आदेश वो होता है जो संगठन के मंतव्य के अनुकूल होता है कि जो संगठन में जो नीतिया बनाई है उसके अनुसार होने चीए आदेश यहाँ बुद्धी गम्य होने चाहिए, यह बिलकुल तर्क संगत भी होने चाहिए, सनी की irrational तरीके से आप आदेश दे रहे हैं, उसको लोग मानने लग जाए, इसे व्यवहारी होना चाहिए, मतलब इसे व्यवहारी होना चाहिए, व्यवहार में भी उसे लागू किया जाना एक मजदूर को बोलने लग जाए, मतलब आदेश दे रहा है एक सुपरवाइजर कि आप पचास बेग बनाओ, हला कि व्यवहार में नहीं बना सकता है, व्यवहार में दसी बेग बना सकता है, तो इसका correct answer है C, मौदरिक दरिश्टी कौन से उत्प्रेरिक होना चाहिए, यह यहाँ पर चेस्टराई बर्नाड ने नहीं की है, तो इसका correct answer है C, मूने के अनुसार उच अधिकारी द्वारा सुनिश्चित अधिकारों का दिया जाना कहलाता है, मूने के अनुसार उच अधिकारी द्वारा सुनिश्चित अधिकारों का दिया जाना कहलाता है, मूने बात की है प्रत्यायोजन की प्रत्यायोजन प्रत्यायोजन को इंग्लिश में वो लड़ता है डेलिगेशन जो आप डेलिगेट करते हैं किसी अधिकार को ठीक है किसने विकास प्रशाशन को ऐसे परिवाशित किया है यहां क्रियानोन मुखी उदेशन मुखी प्रशाशन आत्मक पधती है क्रियानोन मुखी का मतलब यहां पर क्या है जो आपकी वर्क चीक है इसको इंग्लिश में देख लेते हैं लिवत बहुत जादा टफ लग रहा है मुझे भी गोल ओरियंटीड की बात की है एडवाड वीडनर ने दोस्तों 2017 में भी यह कॉस्चन रिपीट हुआ है उसमें आया था कि विकास प्रशाशन को गोल ओरियंटीड और चेंज ओरियंटीड किसने कहा ठीक है तो यह एडवाड वीडनर है डेविड निकमियास एवं डी एच रोजेन ब्लूम के अनुसार निमलिखित में से सहवागी सहवागीता अधिकारी तंतर का तत्तों नहीं है दोस्तों इस टाइप के कोश्चन बहुँ जादा कनफ्यूज करने करते हैं क्यूंकि मैं खुद ये नाम पहली बार देख रहा ह होंगे जो अभी आने वाला कोश्चन पेपर है उसमें कुछ कोश्चन इस टाइप के होंगे तो इसका करेक्ट आंसर है उन्हें राजनीतिक सुच्चा चारिता से बचाने के लिए सिविल सेवा संग बनाना कोश्चन नमबर 52 निमलिखित में से किसने एक संगठन में जॉन आफ इंडिफिरेंस की अवधाना का प्रतिपादन किया तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ यह है चेस्टर आई बर्नार्ट जॉन आफ इंडिफिरेंस ठीक है और यह नियंतरन के क्षेतर के अंदर इन्हों ने दिया है कोश्चन नमबर 53 टेलर की मानसिक रांती की अ अधाना पक्षदर है टेलर ने जो मैंटल रिवलिशन की बात की है वो किसके संबंद में की है तो सहकारिता संबंज जस्य एवं सीमित उत्पादन अब दोस्तों सीमित उतपादन की तो FW टेलर बात करी नहीं रहे थे वो वोड़े थे की ज़्यादा से ज़्यादा उत्प पक्षदर है ठीक है कोश्चन नमबर 54 निमलिखित कमेटियों मैंसे किसने पंचायती राज संस्ताओं के लिए दुईस तरिय प्रणाली की बात की बहुत बार रिपीट हो चुका है अशोक महता कमेटी इसके बारे में जादा बात नहीं करूंगा भारत सरकार द्वारा केंद किस मितियों को काला नुक्रम में व्यवस्तित करे और नीचे दिये गए कुटो से सही उत्तर आपको चुनना है ठीक है तो 56 का करेक्ट आंसर यहाँ पे डी है और आपने इनकी डेट चेक कर लेनी कि कब-कब ये कमेटिया बनी है कॉश्चन नमबर 57 निमलिखित कमेटियों म किस कमेटी ने सिफारिश की थी कि ब्लॉक स्थर ये योजना हो मतलब ब्लॉक स्थर पे क्या है ब्लॉक स्थर के उपर योजना है बनाई जाए और ब्लॉक को ज़्यादा स्ट्रेंदन किया जाए तो ये बात की थी दंतवाला कमेटी ने ये चारों की चारों पंचायती रा है ठीक है liberalism का तत्व नहीं है वो आपको बताना है नी विनियमन बिल्कुल सही बात वी नोकरशाही करण भी है अप नियोजन स्टेटी सेशन स्टेटी सेशन का क्या मतलब है कि स्टेट जादा से जादा पावर्फुल होगा और स्टेट क्या करेगा कंट्रोल करेगा economy तो ये उदारी करण बिल्कुल इसके opposite काम करता है स्टेटी सेशन इसका मतलब उदारी करण का ये भाग नहीं है Ombudsman सस्था सरोप्रथम कहां उत्पन हुई Ombudsman को भारत में बोला जाता है Loka Yukt तो ये Sweden से शुरूई थी 1909 में उसके बाद ये Denmark में आई फिर Switzerland फिर UK में आई ठीक है Question number 60 अदो लिखित दो कतनों को आपने Assertion and Reason के question है उत्तरदाईत्यों की चर्चा करते हुए Follett कहते हैं कि प्रबंद करने वालों और जिनका प्रबंद किया जाता है के बीच अंतर लुप्त हो रहा है तो ये इनका बिल्कुल यहाँ पे सही इनकी एकोटेशन है इन्होंने बिल्कुल ये कहा है अपनी बुक में Creative Experience के अंदर संगठन में प्रतेक व्यक्तिक कार्य को अन्य कारियों के अंतर आश्रित जानकर दिखा जाए अंतर राश्रे राजनीती में उदारवादी परिप्रेक्ष के विकास में निमलिखित में से कौन से महतोपूर्ण व्यक्ति थे उदारवादी व्यक्ति इसमें से कौन थे वो आपको बताने है Thomas Hobbs Thomas Hobbs भी उदारवादी Thomas Hobbs कौन थे ये थे Realist Thomas Hobbs रियलिस्त थे Hans J. Morganthu भी और Henry Kissinger भी यहाँ पर कौन थे उदारवादी Woodrow Wilson Question number 62 सुची एक को सुची दो से मिलाना है और ये इनकी कुछ थियोरी और इनकी बुक है सबसे पहले यहाँ पर देखो Joseph 9 ने दी है Soft Power Soft Power S.P. Huttington ने Clash of Civilization 1996 के अंदर लिखी है Emmanuel Waller Strain आपको पता है World System किनों ने बात किया और Susan Strain ने Retreat of the State तो यहाँ पर 62 का correct answer है 1, 3, 4, 1, 2 Question number 63 Britain Woods समझोते के द्वारा Britain Woods समझोते के द्वारा क्या किया गया था वो आपको यहाँ पर बताना है Britain Woods समझोते के द्वारा Question number 64 बहुसे अथारवादियों के अनुसार अंतराष्ट्य शान्ती किस परकार सर्वत्तम रूप से प्राप्त की जा सकती है कि अंतराष्ट्य शान्ती कैसे प्राप्त की जा सकती है और इसमें आपको Hans J. Morganthu की quotation भी याद होगी उन्होंने क्या बोला था कि राज्यों के बेज शाक्ती संतूलन आपको बनाना पड़ेगा Question number 65 नावकिय युद्धनीती के क्षेतर में M.A.D. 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 से क्या अभी प्राए है M.A.D. का मतलब है Mutually Assured Destruction मतलब अगर किसी ने भी प्रमाणू हतियार का प्रयोग किया तो Mutually Assured Destruction होएगा और दोनों तरफ भारी हनी होगी यहाँ किसका कथन है कि युद्ध एक प्रकार की विदेशनीती होता है युद्ध विदेशनीती होता है ये बात की थी Karl Von Clevitz ने Question number 67 Good निरपेक्षता जो कि भारत की विदेशनीती है से अभी प्राय है इसका क्या मतलब होता है स्वाधिन्ता और प्रतेक मुद्ध को अपने राष्ट्री हित में देखना ठीक है इसलिए क्या है भारत किसी भी गुट में नहीं मिल रहा था क्योंकि भारत को लग रहा था अगर वो अमेरिका के साथ मिल जाता है तो USSR उसका सहयोग नहीं करेगा अगर USSR से मिलता है तो USA उसका सहयोग नहीं करेगा उसका correct answer C है question number 68 assertion और reason का question है भारत वेश्विक स्थर पर प्रमाणू निशेश्त्री करण के लिए तदा क्षेश्त्री श्तरकर वास्त्विक निउन्तम्हानी के लिए है बिलकुल सही बात जो भारत का प्रमाणू निशेश्त्री करण है उसके दो लक्षे है तो यहाँ पे reason में भी यही बात की गई तो इसका correct answer E और R दोन से ही और R A का सही सपष्टी करण है question number 69 भारत के विदेश मंत्रा लेके निमलिकित मंत्रियों का सही काल करम आपने बताना है और दोस्तों यह बहुत ही मदब पुराने है और इस टाइब के question I think repeat होंगे या नहीं होगे मुझे नहीं पता है और मैं इसके उपर जादा ध्यान भी नहीं दे रहा हूँ तो इसका correct answer यहाँ पे है question number 70 इंदीरा doctrine इंदीरा doctrine को भारती विदेश निती का मुखे पहलू माना जाता है क्योंकि इसमें परिभाशित किया गया है दोस्तों इंदीरा doctrine को भी आपने एक बार देख लेना है इसमें क्या किया था भारत की सुरक्षा क्षेत्र से स्पर्शी है और विदेशी शक्तियों के किसी भी परकार के हस्तक्षेप को भारत की सुरक्षा के लिए खतरे के रूप में माना जाएगा इसलिए इंदीरा गांधी ने क्या किया था 1971 के अंदर पाकिस्तान के उपर आकरमन कर दिया था क्योंकि बांगलादेश से बहुत सारे शर्णाथी भारत में आ रहे थे और उसे बारत की इंटरनल सेक्योटी के लिए भी खतरा उत्पन हो रहा था Question No.71 United Nation Charter जो UNO का Charter है मुखेता क्या है वो आपको यहाँ पर बताना है तो यह क्या है शांती, नियाए, स्वतंतरता और आर्थिक तथा सामाजिक अधिकारों जैसे व्यापक विशो के लिए बनाया गया है ठीक है शांती, नियाए, स्वतंतरता और आर्थिक सामाजिक अधिकारों जैसे व्यापक विशो के लिए यह बनाया गया था Question No.72 अंतरराष्ट्रिय सामाजिक परंपरा को निमलिखित के नाम से भी जाना जाता है अंतरराष्ट्रिय सामाजिक परंपरा इसे सोशल साइस स्कूल भी बोला जाता है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर और हैडले बूल इसमें एक प्रमुख राजनितिक चिन तक है तो इसका क्या मतलब है अंतरराष्ट्रिय संबंदों का इंगलिश स्कूल इंगलिश स्कूल से हैडले बूल इसके प्रमुख रहे है कॉश्चन नमबर 73 भारत श्रीलंका समझोते का मुख्य प्रयोजन क्या था जो भारत श्रीलंका के बीच समझोता 1987 में हुआ है और ये राजीव गांधी के टाइम में हुआ था इसका लक्षे क्या था इसका लक्षे था जो सिंहाली और तमीलों के बेच एथने सिटी के उपर जो संगर्ष चलावा था श्रीलंका के अंदर उसका समाधान करना था और इसके लिए भारत ने शांती सेना भी भेजी थी श्रीलंका एशिया पैसिफिक एकोनोमिक कोपरेशन अपैक फोरम क्या है वो आप अपने इसमें ये भी देख ले ना इसमें कितने देशे कौन कौन से देशे और भारत इसका सदस्य है या नहीं है तो वो कब बना क्षेतरी समूहों के परती अपेक्षा कृत सामाने प्रवर्ति का भाग भारत में है श्रीलंका में तो ये सारे के सारे या पे सत्य है शीत युद कॉल्ड वार के प्रती USA द्रिष्टिकॉर्ण मूल रूप से किसमे स्पष्ट किया गया था शीत युद की जो स्ट्रेटरजी थी वो यहाँ पे ट्रूमेंड डॉक्टरिन 1947 के अंदर इन्होंने सुनिश्चित कर ली थी दोस्तों ये मेरी पहली वीडियो थी प्रिविएस येर कोश्चन पेपर प्रशन पत्र तीन के उपर अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी दोस्तों अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें लाइक करें थेंक्यू थेंक्स फूर वाचिंग